Good morning students, आज हम स्टार्ट करेंगे chapter 21, chapter 21 है direct and inverse proportions. देख 쉬운, इस chapter में हमें क्या दिया गया है? Variations के बारे में दिया गया है, Variations के होते हैं Changes. हम ऐसे बहुत सारे Changes होते हैं, जो होते रहते हैं Continuously. अब यहाँ पर हमारे पास जो Changes होते हैं, उन Changes की Two Types बता रख्यें. क्या होता है और indirect variation क्या होता है यह हमें क्या है study कर रहा है direct variation क्या होता है जब दो quantities कोई भी दी गई है जैसे मांदीजी x and y वो क्या होती है directly changes होती है directly vary करती है तो उसको हम क्या बोलते है direct variation means अगर एक quantity में change हुआ तो दूसरी quantity में भी अगर उतना ही corresponding change होता है मतलब अगर एक quantity increase हो रही है तो दूसरी quantity भी increase होगी और अगर एक quantity decrease हो रही है तो दूसरी quantity भी जब decrease होती है तो उसे हम क्या बोलते है direct variation direct variation का मिनिंग क्या हो गया कि जब एक quantity में change होने से दूसरी quantity में भी उसकी corresponding change हो रहा है जैसे माल लीजे एक quantity में अगर increase हो रहा है तो दूसरी quantity में भी increase हो और एक quantity में अगर decrease हो रहा है तो दूसरी quantity भी decrease होती है तो उसे हम बोलते है direct variation second हमारे पास होता है indirect variation indirect variation क्या होता है एक quantity में change होने से दूसरी quantity में भी change हो रहा है लेकिन opposite direction में opposite direction का मिनिंग एक quantity अगर increase हो रही है तो दूसरी quantity decrease हो रही है और अगर एक quantity decrease हो रही है तो दूसरी quantity increase हो रही है तो यह होता है direct जिसमें फोष्ट के आपर पास कुछ एम्पल बता रखे हैं, उसके हैं इस पहों सौन हो सकते हैं, तो 10 पैंस की कोस्ट होगी, वो जादा होगी, तो यह किसका एक्जांपल हो गया, डिरेक्ट वरिशन का एक्जांपल हो गया, नेक्स आपके पास distance covered by a moving object, varies directly to its speed, अगर एक कोई भी object है, वो जो distance cover करता है, वो उसकी speed के directly changes होता है, directly vary करता है, जैसे की, जितनी ज़्यादा speed होगी, उतना जल्दी आप distance को cover कर पाएंगे, same time में, और जितनी कम speed होगी, उतना आप कम distance को cover कर लाएंगे, तो यह हमारे पास है direct variation, तो यह जो हमारे पास direct variation के यह थे, examples, अब इस exercise में, यहाँ पर जो हमारे पास exercise 21.1 है, यहाँ पर हम करेंगे direct variation related questions, तो देखिए, आपके पास first question यहाँ पर दिया गया है, in which of the following tables x and y vary directly, हमें बताना है कि इनमें से कुन सी table में, जो x और y है वो directly vary करते हैं, first, second, third and four, तो first देखिए आपके पास, यह जो आपके पास table दी गई है, x, y, 2, 6, 5, 15, 7, 21, 11, 33, 21, 63, मतलब जब x की value 2 है तो y की value 6, x की value 5 है तो y की value 15, x की value 7 है तो y की value 21, अब हमें बताना है direct किसमें हमारे पास variation, तो direct variation के लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर इनका ratio चेक करते हैं, अगर इनका ratio equal होता है x और y का, हर एक point पर, तब तो हो क्या होगा, direct variation होगा, अदर बाइस direct variation नहीं होगा, तो ratio हम कैसे चेक करेंगे, 2 upon 6, 5 upon 15, 7 upon 21, 11 upon 33, 21 upon 63, तो आप देख रहें 2 upon 6, 5 upon 15, 7 upon 21, 11 upon 33, 21 upon 63, इन सबका जो answer आएगा, वो सबका answer कितना आ रहे, 11 upon 3 आ रहे, तो सबका answer कितना रहे, वो सबकी हमारे पास, ratio of the corresponding values of x and y is constant, जो ratio है, x और y का वो क्या है, constant है, same ratio है, 1 upon 3, and is equal to 1 upon 3, और किसके एक वाल है, 1 upon 3 के एक वाल है, तो x और y क्या variation कैसा होगा, direct variation, same as it is, second के लिए चेक करेंगे, second में आपके पास stable दे रखे, 4 upon 4 and 2, 10 and 5, 14 and 7, 20 and 10, 48 and 24, तो देखिए, यहाँ पर भी हम चेक करते हैं, इसका, यहाँ पर ratio चेक कीजिए, 4 upon 2, 10 upon 5, 14 upon 7, 20 upon 10, 48 upon 24, इन सभी का ratio देखिए, कितना रहे, 2 to the 4, 5 to the 10, 7 to the 14, 10 to the 20, 24 to the 48, तो इन सभी का जो, आंसर हमारे पास आ रहा है, वो constant है, यहाँ पर 2, तो यहाँ पर भी हमने लिख देखिए, 10 दा ratio of the corresponding values, of x and y is constant, x और y की corresponding values का, जो ratio वो क्या है, constant है, और किसके एक वल है, 2 के एक वल है, तो x और y जो होंगे, यह वो direct variation में होई, hence x and y are in direct variation, इसके बाद हमारे पास third दिया गया है, x और y, x और y में देखिए, हमारे पास क्या दिया गया है, 1, 3, 4, 12, 5, 90, 6, 20, and 7, 21, तो देखिए, यहाँ पर 1 upon 3, 4 upon 12, अब देखिए, यह तो एक वल है, 4, 1s are 4, 4, 3s are 12, लेगिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप करेंगे, तो 5, 1s are 5, 5, 1s are 5, और 5, 8s are 40, तो 1 upon 18 आएगा, यहाँ से तो यह कंप्लीट कैंसिली नहीं होगा, और यहाँ से आपके पास आएगा 1 upon 3, तो देखिए, यह और यह, यह तीनों तो इकवल हैं, आपके पास क्या बनेगा, 1 upon 2 बनेगा, नेक्स्ट आपके पास दिया गया, 3 square upon 3 cube, तो 3 square upon 3 cube क्या बनेगा, 1 upon 3 बनेगा, 4 square upon 4 cube बनेगा, 1 upon 4, और 5 square upon 5 cube आएगा, 1 upon 5, तो क्योंकि रेशो सबका इकवल नहीं है, यह, constant नहीं है, तो X और Y जो होगी, वो direct variation में नहीं होगी, तो जब रेशो इकवल होता है, तो वहाँ पर क्या होता है, दो quantities direct variation में होती है, अदरवाइज direct variation में नहीं होती है, अब हम देखते हैं इसी का second question, 35, 5, आपको देखी क्या दिया गया गया, तो आपको पता है कि ratio दोनों का क्या होगा, इकवल होगा, तो उस ratio की help से ही हम क्या करेंगे, यह पर find out करेंगे, तो देखिए, सबसे पहले हमने टेबल बना दी, XY 35, 1, यहाँ पर आपके पास जो dash दिया गया था, क्योंकि X की value है, तो यहाँ पर हमें पता है कि इनका जो ratio का वो इकवल होगा, तो 35 upon 5, इकवल होगा X1 upon 8, तो हमने यहाँ पर ले लिए 35 upon 5 is equal to X1 upon 8, अब आपको पता है जब ratio इकवल होता है, तो हम इनको क्या कर सकते है, cross multiplication कर सकते हैं, तो हमने cross multiplication कर दिया, 35 को 8 से multiply कर दिया, 5 को X1 से multiply कर दिया, अब X1 की value चाहिए, तो X1 को हम यही रखेंगे, यह 5 जो यहाँ पर multiply में, इस सेडा की divide में चला जाएगा, अब आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, 5, 7s are 35, तो 8, 7s are 56, तो X1 का answer आपके पास कितना आ गया है, 56, same as it is, हम X2 का answer find out करेंगे, तो 35 upon 5 को अब इसके equal ले लेंगे, 35 upon 5 is equal to X2 upon 12, अब हमने क्या किया, cross multiplication कर दिया, 35 को 12 से और 5 को X2 से, अब X2 की value find out करेंगे, तो 5 को divide में ले आएएगे, 5, 7s है क्या हो जाएगा, 35 और 12, 7s है हमारे पास हो जाएगा, 84, तो यह आगे X2 की value, X2 की value, Y1 की value हमें find out करनी है, को 35 upon 5 को हम equal ले लेंगे, 91 upon Y1 के, तो हमने ले लिया, 35 upon 5 is equal to 91 upon Y1, तो यहाँ पर भी हम क्या कर देंगे, cross multiplication कर देंगे, 35 को Y1 से multiply कर दिया, 5 को 91 से multiply कर दिया, Y1 की value हमें find out करनी है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 35 को divide में ले जाएंगे, 91 upon 5 के, यहाँ से देखे, आपको पता है, 5, 7s है, 35 होता है, 7 की table से जबाब इसको cancel करेंगे, तो यह एगा 13, तो Y1 की value हमारे पास कितनी हा गई, 13 आ गई, अब हमें X3 की value चाहिए, तो 31 upon 5 is equal to X3 upon 20, तो हमने लिख दिया, 35 upon 5 is equal to X3 upon 20, अब फिर से cross multiplication कर देंगे, 35 को 20 से और 5 को X3 से, अब X3 की value हमें चाहिए, तो 5 को divide में ले आएंगे, 5, 7s are 35, 27s are 140, 14, तो X3 की value हमारे पास कितनी हा गई, 140, same as it is, आपके पास इसका second part होगा, तो मैं आपको इसका second part करवा रही हूँ, first or second part मैं आपको करवा रही हूँ, third part or fourth part आपको कुछ से करने, second part में table देखिए, आपके पास क्या दी गई है, 3.5 upon 7, 7, फिर आपको blank दिया गया तो उसकी जगे लिख लिए, X1 upon 10, फिर blank दिया गया तो X2 upon 14, फिर 18.5 upon Y1, और X3 upon 14, मतलब X के वाले में तो हमने X1, X2 और X3 ले लिए, Y वाले में हमें Y1 ले लिए, तो अभी यहाँ पर भी ये directly vary करते हैं, तो इनका ratio equal होगा, तो 3.5 upon 7 equal होगा, X1 upon 10 के, अब हम इसको भी क्या कर देते हैं, cross multiplication कर देते हैं, तो 3.5 multiply 10 is equal to X1 multiply 7, इसको इससे multiply, X1 की value चाहिए, तो 7 divide में आ जाएगा, अब देखें, 3.5 को जब 10 से multiply करेंगे, तो 35 आएगा, 35 upon 7 का मीनिंग क्या है, 5, तो X1 की value हमारे पास आ गई, 5, अब हमें next value चाहिए, तो देखें, यहाँ पर मैंने क्या ले लिया, 5 upon 10 ले लिया, क्योंकि देखो, यह सारे ratio आपस में equal है, मतलब यह ratio, यह ratio, यह ratio, यह सारे ratio equal है, तो X1 की value हमारे पास 5 आई थी, तो हम divide में ले आएंगे 10 को, तो यहाँ पर देखें, 5, 2s are 10, और 2, 7s are 14, तो यहाँ पर आपके पास X2 की value कितनी आ जाएगी, 7 आ जाएगी, next हमें किसकी value चाहिए, Y1 की value चाहिए, तो इसके साथ फिर हमने compare कर दिया, 5 upon 10, 5 upon 10, इसको equal कर दिया, 18.5 upon Y1, इन दोनों को multiply, इन दोनों को multiply, तो 5 को Y1 से multiply, is equal to 18.5 को 10 से multiply कर देंगे, तो हमें किसकी value चाहिए, Y1 की value चाहिए, 18.5 को जब आप 10 से multiply करोगे, तो आएगा 185, और यहाँ पर हम 5 को divide में ले आए, 5 से cancel किया, तो यह किस पर cancel हो गया, 37 पर, तो Y1 की value आपके पास आगे 37, यहाँ पर आगया 37, अब आपको X3 की value चाहिए, तो फिर से compare कर देता है, 5 upon 10 is equal to X3 upon 40, cross multiplication कर दिया, 5 को 40 से और 10 को X3 से, 5 को 40 से multiply करेंगे, और 10 को X3 से, तो X3 के multiply में 10 है, तो 10 को divide में लिया है, 10 fours are 40, और 5 fours are 20, तो X3 की value आपके पास कितनी आगई, 20, तो यह आपके पास होगे first and second part, जैसे हमने first and second part किया, वैसे हमारे पास हो जाएगा इसका third part, and fourth part, third question देखिए, आयूश बोट 6 pens, 4 rupees 78, find the cost of 19 such pens, आप इन questions में आपको क्या करना पड़ेगा, खुद से बता करना पड़ेगा, कि यह आपके पास direct variation के question है, या indirect variation के question है, तो देखिए, आयूश बोट 6 pens अगर 78 rupees में purchase किया है, तो आपको पता है 19 pens की cost क्या होगी, जादा होगी, मतलब 6 pens की cost अगर 78 है, 19 pens की cost जादा होगी, मतलब जितने जादा pen उतनी cost जादा, तो यह direct variation के question होगया, तो देखिए, इसमें हम क्या करेंगे, हमने ले लिया, let the cost of 19 pens is equal to rupees x, जो हमें find out करना है, उसको हमने ले लिया x rupees, अब हम क्या बना देते हैं, एक table बना देते हैं, टेबल हम कैसे बनाएंगे, देखिए, आपके पास six, हमने, आपके पास क्या क्या दिया गया, pen or cost दी गई है, तो यहाँ पर हमने लिख दिया, pens and cost, cost हमारे पास आगे रूपीज में, आपको दिया गया 6 pens की cost है, 78 rupees, तो pens की जेगे, हमने इस pens की सामने six लिखा, cost की सामने 78 rupees लिखा, अब आपको 19 pens की cost find out करने है, तो हमने pens की सामने 19 लिख दिया, cost हमने 19 pens की कितनी लिए, x हमने आपर लिख दिया, अब आपको पता है, यह direct variation का question होगा, तो हमने लिखा, clearly the cost of 19 pens will be more, six pens की cost अगर कम है, तो 19 pens की cost ज़्यादा होगी, मतब जैसे ही pen को increase किया, तो cost भी increase हो जाएगी, तो यह किसका case है, हमारे पास direct variation का case है, तो हमने लिख दिया, so it is the case of direct variation, अब direct variation में ratio equal होता है, तो six upon 78 is equal to 19 upon x, cross multiply कर देंगे, six को x से, और 78 को 19 से, तो six को x से multiply कर दिया, 78 को 19 से multiply कर दिया, x की value कितनी आएगी, six divide में ले गए, six की table से यहाँ पर cancel किया, तो यह किस पर cancel हो जाएगा, 13 पर, और 13 को जब हम 19 से multiply करेंगे, तो आपके पास answer कितना आजाएगा, 247, तो यह होगी है, हमारा question number 3 complete, question number 4 में देखिए, question number 4 आपके पास दिया गया, 60 takes 135 minutes in walking 125 meters, 60 को अगर 125 meters की distance कवर करनी है, तो उसको time लगता है 135 minutes, what a distance would she cover in 243 minutes, तो 243 minutes में वो कितनी distance कवर करेंगी, अब आपको पता है, जितनी हमारे पस कम minute होगी, कि हम कम दूर जा पाएंगे, जितनी हमारे पस ज़्यादा मिनट होगी, उतना हम ज़्यादा दूर जा पाएंगे, उतनी हम ज़्यादा distance कवर कर पाएंगे, तो यह भी कैसा question होगी है, direct variation का, मतलब जैसे हम time को increase करेंगे, तो हमारी जो distance से वो भी क्या हो जाएगी, increase हो जाएगी, तो यहाँ पर देखे, सबसे पहले हम लेंगे, let the srishti covers x meters distance in 243 meters, हम यहाँ पर मान के चलते हैं, कि srishti ने x meter की distance को cover किया, in 243 minutes, 243 minutes में आपको distance find out करने है, तो distance हमने ले ली x meters, अब फिर से हम इसमें भी एक table बना देंगे, आपको देखे, इस question में क्या दिया गया, time दिया गया और distance दिया गया, तो time हमें दिया गया minutes में, और distance हमें दिया गया meters में, तो time के साथ हमने minutes लगा दे, distance के साथ meters, अब देखें आपके पास क्या दिया गया है 135 मिनट्स में 125 मीटर की डिस्टेंस कवर होती है तो टाइम है 135 मिनट्स डिस्टेंस कवर होगे 125 मीटर्स टाइम फिर आपके पास कितने है 243 मिनट्स है और डिस्टेंस आपके पास कितनी कवर होती है उस टाइम में X डिस्टेंस यह आपको find out करनी है तो ये भी direct variation का case है आपको पता है तो हम क्या कर देंगे रेश्यो इसमें भी equal कर देंगे 135 upon 125 is equal to 243 upon x तो हम क्या कर देंगे cross multiply 135 को x से multiply कर देंगे आप और 243 को 125 से multiply कर देंगे x की value हमें find out करनी है तो 135 divide में आगए इन दोनों के अब यहां से हमी क्या कर देना है, cancel कर देना है, cancel कर देते हैं, 5 की टेबल से आपके पास यह cancel हो जाएगा, 5, 2s are 10, 5, 5s are 25, और 5 की टेबल से जब आप इसको cancel करेंगे, तो 5, 2s are 10, and 5, 7s are 35, तो 27 पर cancel होगे, और 27, 9s आपके पास कितना होता है, 243, तो X की जो value आएगी, आप 25 meters, question number 5, if the cost of 23 meter of the cloth is 345, then what would be it cost to buy 93 meter of such cloth, अब आपको पता है, 23 meter cloth की cost दे रखे 345, तो जितना हम जादा cloth लेंगे, उतनी हमारे cost भी increase हो जाएगी, तो यह भी direct variation का कीस है, तो यहां पर भी देखे हमने क्या किया, हमने ले लिया कि 93 meter cloth की जो cost आएगी, वो कितनी आएगी, र आपको length cloth की length दी गई है, और आपको क्या दिया गया है, cost दिया गया है, तो आपने यहां पर लिख दिया cloth, जो length of cloth है, वो तो in meters है, और जो cost आपके पास रुपीज में, तो देखे 23 meter of cloth की cost दे रखे 345, बोला गया है, 23 meter cloth की cost है 345, तो हमने 23 की cost ले ले ली 345, आपको cost find out क तो cloth की सामने 93 meter लिख दिया, cost आपको find out कर दिया, यहां पर x लिख दिया, यह भी direct variation का case होगा, तो 23 upon 345 is equal to 93 upon x, cross multiplication कर देते हैं, 23 को x से और 345 को 93 से, तो x की value आपके पास क्या आएगी, 23 से divide कर देते हैं यहां पर, अब 23 से जब हम divide करेंगे, तो देखें, यहां से जब आपके पास आएगा, 15 पर cancel हो जाएगा, तो x की value क्या आएगी, 15 को 93 से multiply कर दिया, तो यहां से cost आपके पास आएगी, 1395, तो जो 93 meter cloth की cost आएगी, वो कितनी आएगी, 1395, next दे रखा है, इसी में question number 6, मयंक टाइप 570 words during half an hour, how many words would he type in 7 minutes, half an hour, जब आपके पास half an hour का मीनिंग यहां दे रखें, यहां पर half an hour, half an hour का मीनिंग क्या होता है, 30 minutes, 30 minutes में मयंक कितने words टाइप करता है, 570 words टाइप करता है, तो 7 minutes में कितने words टाइप करेगा, तो आपको पते 7 minutes में अगर वो टाइप कर करेंगे, तो जैसे हमने time को कम किया, वैसे words भी कम होगे, तो दोनों में direct variation है, तो यहां पर देखिए, हमने लिख दिया, let the mang types x words in 7 minutes, हमें बताने 7 minutes में कितने words टाइप किये, तो हमने लिखते है, x words में टाइप किये, तो यहां पर हमें दो चीज़े दी गई यह, time दिया है, 570 words, तो हमें बताने 7 minutes में कितने words टाइप होंगे, तो हमने minutes time के सामने 7 लिख दिया, और words के लिए x लिख दिया, यह भी direct variation का case है, तो 30 upon 570, equal आएगा 7 upon x के, तो यहां पर 30 upon 570, 7 upon x के equal है, तो हम cross multiplication कर देंगे, 30 को x से, और 570 को 7 से, x की value आपके पास कितनी आएगी, इ यह cancel हो गया, यहां पर 19, पर cancel हो जाएगा, और 19 7 से आपके पास कितना आजाएगा, 133, तो मतलब वो 7 minutes में कितने words टाइप कर सकता है, 133 words टाइप कर सकता है, यह होगी, आपका question number 6 complete, next आपके पास देखी, question number 7, question number 7 में दिया गया है, एक car covers 375 km at the constant speed in 5 hours, एक constant speed से चल रही है तो वो 375 km की distance को cover करती है, 5 hours में, how much time will it take to cover 675 km at the same speed, अगर car की speed देखो same है, car की speed में अगर कोई changes नहीं है, तो हमें बताना है कि 675 km की distance को वो कितने time में cover करेगी car, speed अगर हमारी जादा हो जाती ही, तब तो हम कम time में cover कर सकते थे, लेकिन speed हमें constant same speed बताई गई है, तो देखिए, अगर हम 375 km हमें दूर जाना है, तो हम 5 hours में जा रहे हैं, तो अगर हमें same speed पर 675 km जाना है, मतलब अगर हमें distance ज्यादा cover करने है, तो time भी हमें ज्यादा लगाना पड़ेगा, तो यह भी किसका case हो गया, direct variation का case हो गया, देखिए इस question को कैसे करेंगी, हमने दिया कि car को कितना time लगेगा, X hours लगेगे, let car takes X hours to cover 675 km distance, तो अब हमें क्या बना देते हैं, टेबल बना देते हैं, आपको दिया गया, distance दिया गया, तो distance किलोमेटर में है, तो time किसमें है, hours में, तो देखिए, distance हमारे पास कितनी दी गए, यह 375 km किलोमेटर की distance 5 hours में complete करत पताना है, 675 km की distance को कितने time में cover करेगा, तो हमने X time ले दिया, अब यह भी direct variation का case हो गया है, क्योंकि speed equal दी गई है, तो speed equal दी गई है, तो हम यह direct variation का case हो जाएगा, 370 upon 5, equal आजाएगा 675 upon X के, यहां पर भी हम क्या कर देंगे, cross multiplication कर देंगे, 375 multiply X, equal आएगा 675 multiply 5 के, यहां आज एक्स की value find out करनी है, तो देखे हम क्या करेंगे, 675 multiply 5 है, as it is, इसके divide में हम 375 को लिख दिया, यहां से जब इसको cancel किया, तो यह 75 पर cancel होगा, तो यहां पर X की value आपके पास कितनी आगे, 9, इसका मतलब 675 km की distance को cover करने में इसको कितने hours लगेंगे, कार को 9 hours लगेंगे नेक्स्ट देखें, इसी में question number 8, a bus travels 15 km in 25 minutes, if the speed remains the same, how far will it travel in 5 hours, यह भी same question है, इसमें भी speed सेम है, एक bus 15 km की distance को 25 minutes में cover करती है, 25 minutes में कितनी distance cover करती है 15 km, तो हमें बताने है कि 5 hours में यह कितनी distance cover करेगी, मतलब 25 minutes में 15 km distance cover करती है, तो 5 hours में आपको भी पता है कि वो ज़्यादा distance cover करेगी, जितना time ज़्यादा होगा, distance भी उतनी ही ज़्यादा होगी, तो यह भी direct variation का case होगया, तो यहाँ पर देखें, हमने question number 8 में क्या लिया, let the bus travels x km in 5 hours, हमें बताने है 5 hours में कितनी distance cover करेगी, तो हमने ले लिया, बस कितना distance cover करेगी, x km की distance, अब देखें, यहाँ पर आपके पस minutes में दिया गया है, और इधर आपके पस hours में दिया गया है, तो हम दोनों को same convert कर लेगी, तो 5 hours को मैंने minutes में convert कर दिया, 5 hours किसके equal होता है, 5, 1 hour 60 minutes के equal होता है, तो 60 से multiply कर देता है, तो 5 hours म minutes में कितने distance car cover करेगी, जो बस है वो कितने distance cover करेगी, तो देखें, time minutes में ले लिया, हमने distance को km में ले लिया, दोई चीज़ें आपके पास दी गई है, time दिया गया है, और distance दी गई है, तो हमने time ले लिया, और distance ले लिया, अब time 25 minutes में 15 km की distance cover करती है, तो हमें बताने 300 minutes में कितनी distance cover करेगी तो हमने लिए x distance ये भी direct variation का case होगा क्योंकि जितना ज़्यादा time होगा उतनी हम ज़्यादा distance cover कर सकते हैं तो 25 upon 15 equal हो जाएगा 300 upon x के cross multiplication कर देते हैं 25 multiply x is equal to 15 multiply 300 x की value find out करनी है तो 15 multiply 300 divided by 25 आजाएगा अब यहां से cancel कर देते हैं 25 की table से इसको cancel करेंगी 300 को तो यह 12 पर cancel हो जाएगा और 15 and 12 इन दोनों का multiplication आपके पास कितना आ जाएगा 180 km इसका मतलब 5 hours में जो bus है वो कितनी distance cover करेगी 180 km की distance cover करेगी next आपके पास दिया गया question number 9 एक car is traveling at an average speed of 50 km how much distance will it travel in 18 minutes एक car है वो एक average speed से चल रही है मतलब 50 km की distance को 1 hour में complete कर रही है तो आपको बताने average speed मतलब same speed रही है उसकी how much distance it travel in 18 minutes तो 18 minutes में वो कितनी distance travel करेगी देखे 1 hour में या 60 minutes में कितनी distance cover कर रही है 50 km तो 18 minutes में कितनी distance cover करेगी जितना time कम होगा distance भी उतनी कम cover करेगी तो यह भी direct variation का case है तो सबसे पहले तो हम ले लेते हैं कि 18 minutes में जो car है वो कितनी distance cover करेगी x km की distance cover करेगी तो हमने ले लिया let the car travels x km distance in 18 minutes x km की distance cover करेगी 18 minutes में इसके लिए भी हम table बना देंगी आपके पास time दिया गया है और आपके पास क्या दिया गया है distance दिया गया है मिनट्स के, तो 60 मिनट्स में कार कितनी डिस्टेंस कवर कर रही है, 50 किलोमेटर की डिस्टेंस कवर कर रही है, तो आपको इसमें बताना है कि 18 मिनट्स में कितनी डिस्टेंस कवर करीगी, तो टाइम दोनों में मिनट्स में ले लिए हमने, 18 मिनट्स में तो इसका मतलब 18 मिनट में वो कार कितनी डिस्टेंस कवर करेगी 15 किलोमेटर की डिस्टेंस कवर करेगी तो यह आपका question number 9 भी हो गया next आपके पास भी आगया question number 10 एक taxi charges fare of rupees 1425 for a journey of 150 km एक taxi के जो charges है वो दे रखे है 1425 कितनी किलोमेटर की distance के लिए 150 किलोमेटर की distance के लिए how much would it travel 4 rupees 1358.50 हमसे पूछ रहे कि अगर उसके पास 1358.50 रुपीज है तो वो जो taxi है वो कितने distance कवर करेगी देखिए हमारे पास जतने जादा रुपीज है उतनी रुपीज में हम मानलो 1425 रुपीज में 150 किलोमेटर की distance कवर कर रहे है तो जतने कम रुपीज होंगी उतने मे रुपीज 1,358.50 हमने ले लिया कि जो taxi है वो X किलोमेटर की distance कवर करेगी 1,358.50 रुपीज में तो आपके पास यहां पर देखिए दो चीज़े दिया गया है और उसका फेयर दिया गया है चार्जिस दिये गया है तो हमने लिखा distance किलोमेटर में दिया गया और जो किलोमेटर कितने चार्जिस में 1,425 तो 150 और 1,425 आप distance हमें बतानी है इतने रुपे में कितनी distance कवर करेगी तो charges को हमने लिख दिया 1,358.50 और distance की जगे हमने क्या लिख दिया X तो ये भी direct variation का case होगा तो कि जितने ज्यादा charges उतनी हम ज्यादा distance कवर कर पाएंगे जितने कम चार्जिस उतनी हम कम distance कवर कर पाएंगे तो यहाँ पर 150 divided by 1,425 इक्वल होगा X upon 1,358.50 के direct variation का case है तो हम cross multiplication कर देंगे 150 को multiply कर देंगे 1,358.50 से और 1,425 को multiply कर देंगे X से देखें यहाँ पर हमने multiply कर दिया 150 multiply यहाँ से हमने इसको क्या कर दिया इसका decimal हमने अटा दिया 0.50 तो decimal अटाया तो यहाँ पर आगया 100 और 1,425 आगया divide में यहाँ से इसको cancel कर देते हैं इन दो 0 से यहाँ पर एक 0 और यह 0 यह आपस में क्या हो जाएंगे cancel हो जाएंगे फिर हम इनको क्या कर लेंगे solve कर लेंगे 15 की table से अगर हम इसको cancel करेंगे तो देखे 15,9,100,35 तो यहाँ से आपके पास remainder बचेगा 7,7,5 तो यह 75 बन जाएगा और 15,5 होता है 75 और 95 से जब इसको cancel करेंगे तो यहाँ से हमारे पास आजाएगा 143 किलोमेटर तो 1,358.50 रूपीज में कितने किलोमेटर की distance को कवर कर पाएंगे 143 किलोमेटर की distance को कवर कर पाएंगे तो यहाँ इस वीडियो में हमारे पास होगे question number 1 to question number 10, question 11 से लेकर question 20 तक हम next video में करेंगे